अब देखिए एक जाम्पल लेते हैं लोग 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 आपको बता रहते हैं अब यदि आइस के लिए लेते हैं तो आपको बताया थे कितना 80 कलोरी पर ग्राम अब जीरो डिए चेल्सेस और यदि वाटर के लिए वैपराजेशन का ले रहे हैं हम लोग L of steam या वाटर बोल सकते हैं आप steam कि यह जो वैल्य होता है यह होता है 540 कलोरी पर ग्राम यह at 100 डिवी फ्राशिएस एक हम लोग प्रॉब्लम ले रहे हैं इसमें की सपोच कीजिए लिखते हैं 4 ग्राम ओफ आइस आट जीरो डीवी फ्राशिएस यह लिया जाता है ठीक है यह आइस है 4 ग्राम जीरो डीवी फ्राशिएस और यह कंटेनर है जिसके अंदर सपोच कीजिए 200 ग्राम वाटर है 200 ग्राम पानी है और जो इसका टेंप्रेचर है सपोच कीजिए यह 10 डिग्री सेल्सेशिए इन दोनों को हम लोग एक मिक्स करते हैं कंटेनर में आइसे मिक्स कर दिया जाता वाटर के साथ आइस तो यह आइस जो होगा जीरो पे है वाटर 10 डिग्री संजिएस पे है तो यह हीट अब्जॉर्ब करेगा वाटर से और यह मिक्ट कर जाएगा तो आपको बताना है तो पूरा वाटर हो जाएगा इस मेंट कर जाएगा तो देखिए इसमें दो फेज में काम करना पड़ेगा पहला क्या करना पड़ेगा कि आइस जो है वो 0 डिग्री सेल्सियस से पहले किसमें बदलेगा तो वाटर एड जिरो डिग्री सेल्सियस पहले तो पूरा यह जिरो पे वाटर दनेगा क्योंकि यह जो ice हमने लिया हुआ है वो 10 पे जिरो पे है इसका temperature बढ़के suppose कि जिरो और 10 के बीच में कुछ ठीटा हो रहता है suppose 4-5-6 degree Celsius water पर जो भी आता हो तो 0 degree Celsius इसके बाद जो water होगा वो water convert होगा 0 से कहां पे तो water at temperature ठीटा यह देखिए ice बढ़ देखा मतलब ice को पहले water रो बदलना है फिर उस water का temperature बढ़ेगा इससे heat लेगा तो heat gained by ice निखा लेए निखा लेए पहले heat gain by ice लेकिए heat gain by ice क्या होने वाला है तो हम लोग लिखेंग के पहले चार ग्राम आइस है एक ग्राम आइस के विए कितना लगता है पिटी के लोग बढ़ेगा तो फॉस्स स्टेज में यहां जो heat लगेगा heat gain by ice लेकिए निखेंगे 4 इंटो 80 अब यह water में बदल गया तो चार ग्राम water है specific heat 1 है और इसके बाद change in temperature कितना हो जाएगा तो theta minus 0 delta theta देखेंगे क्या formula लगाएगा ml है और यह mc delta theta यह formula लोग इचता है ml formula क्योंकि delta h equals to m into m mass into latent heat तो पैसे यह निका रहा है अब आप देखिए इसके अंदर पहला जो पार्ट है वो latent heat जीरो ice से zero water में convert करने के लिए amount of heat लएगा होगा 4 into 80 और फिर zero से theta जहां कि यह theta किसके किसके बीच रहेगा तो zero से लेके 10 के बीच रहेगा क्योंकि 10 degree Celsius water का है और zero ice का है जब यह finally mixture बनेगा तो temperature दोनों के बीच में time settle होगा इसलिए हम लोग इसको लिखेंगे 0 to 10 के बीच में असे लिखेंगा नाओ इसको अंदरस्टैंड यह total का calculation कितना हो जाएगा तो 320 320 calorie यह वाला पार्ट हो गया और इसको आप लीख सकते हैं प्लस में यह हो जाएगा अब यह हीट कहां से मिलेगा इसको पहले दिखेंगे पार यह वाटर में बादला वाटर से टम्प्रेचर से उसके बड़त थिर्टा तो जो पूरा हीट है कि व drinking मिलेगा जो आप पहले टैंग गेल है इस्सी आइस llobe तो यह वाटर से वाटर में ही रहना है इसको इसलिए आप फर्मुला जो लगाएंगे एम सी थीटा लगाएंगे एम का वैल्यूस का कितना है 200 ग्राम एस्पेस्टिक हीट है वन और चेंगी टेपरचर कितना होगा तो टेन फाइनल था इनिशियल था और थीटा फाइनल था हीट लॉस बाइवाटर यह हो जाएगा आपका 200 इंटो 10 माइनस थीटा या आपका H2 और इस युम दोर को इक्वल कर देंगे है अब लोग लोग बाइन स्पाल अस्पेस्टिक हो क्या जाएगा H2 इस गिवस 320 प्लस 4 थीटा इक्वल्स तो 210 माइनस थीटा यह तो आप इस वो क्लिपलेशन करेंगे तो ऐसा आएगा 2000 माइनस 320 इक्वल्स थीटा यह 200 माइनस थीटा है तो यह गजाएगा 204 थीटा इसका अप्रॉक्सिमेट वैल्यू यह हम लोग निकालते हैं यह 8.1 प्लस 5 थीटा यह तो इस वाटर का टेम्टरचर जोगा कुछ फॉल कर जाएगा उससे जो हीट मिल रहा है उसमें 320 कलोरी हीट इसको मेंट करने के लिए लग जाएगा और बाकि कुछ उसका टेम्टरचर वढ़ाने के लिए जो की महुत कमें मॉट होगा ज्यादा 320 क तो इसका temperature फाइनल कितना आगा, equilibrium mixture का, 8.1 degree Celsius, अब इसको आप बहुत तरीके से बना सकते हैं, और भी कोई तरीका है जिसमें कि आप calculate कर सकते हैं, फॉर्मुला लिख के, लेकिन, latent rate जहां पर आएगा, वहां पर एक extra term जो होगा, email वाला, यह हमें साहब को add पर, अब लोग एक और example लेंगे इसके अंदर, ठीक है, वो example है, आपको बताते हैं, example है, suppose कीजिए, माली जे 10 gram ice, at 0 degree Celsius, इसमें हम लोग mix करते हैं, suppose कीजिए, 100 gram water, at 20 degree Celsius, और यह किया जाता है, कहां पर, तो एक container में करते हैं, ice है, water है, और यह copper pack container है, यह copper जो container है, suppose कीजिए, यह है 300 gram, इसके अंदर हम लोग family करते हैं, इसका temperature, 0 degree Celsius, water जो है, 20 degree Celsius, और यह container है, suppose कीजिए, यह container है, आपका 30 degree Celsius है, मतलब यहां पर तीन object है, ice को मेराना है हम लोग को, इसमें water रहेगा, और यह container है, यह copper container है, तो यह भी heat, तो हम लोग को यह निकालना है, कि finally इस container के अंदर जो liquid रहेगा, यह metal का container है, इसका final equilibrium temperature क्या होगा, तो यह आपको हम problem करने के लिए hint बता जते हैं, आप अपने से खुद से इसको करेंगे, इसमें क्या-क्याक्स इस computer करेंगे, देखिए, ice के बारे में हमको पता है, 10 gram ice, zero, यह melt जरूब करेगा, क्यों melt करेगा ऐसा निकालना है, आपको conserve करना है, तो देखिए, 10 gram ice को melt करना है भी आपको, तो heat कितना required होगा, pain multiplied by कितना है, 80 calories, तो 800 calories चेलिए आपको, तो 800 calories जो है, heat के दिन मिल जाता है, तो पूरा ice melt कर जाएगा, लेकिन, यह heat आएगा कहां से, तो यह दो जगर से मिल सकता है, यहां से मिल सकता है, यहां से मिल सकता है, आप किसी से भी check कर सकते हैं, जैसे example के लिए, इसमें 100 gram water 20 पे है, तो water धीरे धीरे थंडा होगा, क्योंकि ice मिला दी है, minimum कितने पे आ सकता है, तो zero पे आ सकता है, जो ice का temperature होता है, melt करने के बाद में, तो कितना यह heat lose कर सकता है, तो 100 gram पानी, 20 degree Celsius से 0 पे आगा, तो देखिए, कितना heat lose करेगा, यह calculation करना होगा, 200 gram into specific heat 1 into 20 minus 0, तो यह देखिए, आपका 100 gram, तो 100 gram into इतना करेंगे, तो यह आजाएगा आपका 2000 कैलोरी, मतलब यह water 2000 कैलोरी दे सकता है, 0 पे आएगा तो, और इसको चाहिए कितना, only 800 कैलोरी, तो इसका मतलब है कि यह इतना heat देने में sufficient है, कि यह पूरा का पूरा ice melt कर जाएगा, जब पूरा ice melt कर जाएगा, 800 महीं, और यह कितना दे सकता है, 2000 कैलोरी, is theta, और वो equilibrium temperature जो होगा, वो आप कहीं भी एजून कर सकते हैं, कहां से start करके, तो 0 से लेकर 30 के भी जो, आप बोलें, इस बीच में 20 है, क्या 20 से कम लें या 20 से जादा लें, आप mentally ऐसा रख लिजे, यह 20 से कम, example के लिए, यह 15 degree Celsius है, 16 degree Celsius ऐसा माल लेते हैं, कि लेते हैं, तो यहां कौन-कौन heat loose करेगा और कौन-कौन gain करेगा यह आपको बेहना है, तो हम लोग लिखेंगे, heat gained by ice, तो देखें, heat gained by ice को H1 लिखते है, हें, H1 equals to कितना, तो 10 gram into A T, M into L, परना part हो गया, plus 10 gram ice, अब वाटर में बदल गया, तो इस्पेस्टिट हो गया 1, और यह थीटा टमपरिचर तक गएगा, जी और से, यहां लिखेंगे कि यह होगा, थीटा minus Q, यह हो गया heat gained by ice, अब आप निकालते हैं heat lost by water यह H2 है तो heat lost by water H2 कैसे निकालेंगे 100 gram water है तो temperature कैसे change हुआ 20 से theta आ गया 20 minus ऐसे निकाल दिया अब copper का जो container है यह भी heat loose किया है यह heat loose किया कैसे तो 30 degree Celsius से theta आ गया तो हम दो किसी रभ निकालेंगे इसमें heat lost by copper या आप लिख सकते हैं copper container यह तीसरा part इसको H3 लिखते हैं तो copper का mass कितना है 300 gram mc delta beta c का value कितना होता है 0.1 और theta कितना लेंगे इसका 30 minus theta है जिसका आप calculate करेंगे तो 30 into 30 minus theta होगा लेके तीन पार्ट लोगा ice heat लिया, melt कर लिया और फिर फ्रॉलासा temperature बना उसको जो भी heat का requirement हा वो कहां से मिला तो जो water loose किया है और जो copper loose किया है तो heat lost, heat gain जो है और जो heat lost है दोनों का equation set करेंगे heat lost, heat gain by ice इकोल सो होगा heat lost by water plus heat lost by copper container, h1 बराबर h2 plus x1 अभी calculation फूरा complete करते हैं उलोग देखिए क्या calculation में आना है तो यह होगा आप 800 plus 10 into theta इकोल सो इसको calculation किये, तो यह होगा 100 into 20 minus theta और plus 30 into 30 minus theta यह 10 से पूरा डिवाइट कर दीजे, तो यह हो जाएगा 80 plus theta equals to 10 into 20 minus theta plus 3 into 30 minus theta इसमें 10 से डिवाइट कर देखिए, हमने एक 0 आप समझेए, सब ज़गा से हटा जा जा जाएगा अब आप calculation करेंगे 80 plus theta equals to यहा हो जाएगा 200 minus 10 theta plus यह हो जाएगा 90 minus 3 theta इसको इदर minus कर देंगे, हमने तो यह हो जाएगा 200 plus 90 minus equals to यह complete इदर करेंगे, तो यह हो जाएगा theta plus 10 theta plus 3 theta 210 equals to 14 theta this gives theta equals to 210 by 14 7 से cancel कर सकते हैं, यह हो जाएगा 30, यह हो जाएगा 2 यह exactly देखे 15 degree Celsius आएगा यह हो जाएगा तो theta का value कितना आगया 15 degree Celsius तो calculation में क्या है यह भले इसमें mix हो गया, लेकिन मान के चलेंगे कि एक अलग बॉड्ली है, जो उगधर water से आएगा